हमिरपुर में नशे का ग्राप पर तजा रहा है और इसी के चलते आए दिन बाहरी राजें से नशे के खेप पहुंच रही है हमिरपुर पुलिस ने गुप्त सोचना के अधार पर हमिरपुर शहल के बीचों बीच 5 किलो चरस बरामत की दियस्पी हितेश लखनपाल के नितरत में पुलिस टीम दोरा किये गए जॉइंट ऑपरेशन की कारवाई में दो तसकरों के कबजिब से 5 किलो 68 क्राम चरस की खेप परामत हुई है ये हमिरपुर पुलिस दोरा आज तक पकड़ी गई चरस की सबसे बड़ी खेप है हमिरपुर में नशे का गराफ दिनों दिन बढ़ता जा रहा है और इसी के चलते आए दिन बाहरी राज्यों से नशे की खेप भारी मातरा में हमिरपुर पहुँच रही है हमिरपुर पुलिस ने गुप सूचना के अधार पर हमिरपुर शहर के बीचों बीच पांच किलो चरस ब्रामत की है ये हमिरपुर पुलिस दोरा आज तक पकड़ी गई चरस की सबसे बड़ी खेप है एस पी अरजी सेनने बताये कि गिरफ्ट में आय तरस्त्रों से पूछतास की जा रही है उन्होंने बताये कि ये शातिर तसकर काफी अरसे से शहर में नसे का कारवार कर रहे थे उन्होंने बताये कि आरोपियों के पहचान अश्वनी कुमार, पुत्र सीताराम और बिशाल शर्मा के रूप में हुई है हमने एक FIR रिजिस्टर की है, FIR नमबर 79 जो कि थाना सदर में रिजिस्टर हुई है, NDPS Act में जिसमें 5 किलो 68 ग्राम चरस जो है वो एप्रिहंड की गई है इसमें दो परसन, दो व्यक्ति इन्वाल्ड थे एक अश्मनी कुमार उर्फ मली, सन अफ श्री लेट सीताराम रेजिडेंट ऑफ वाड नमबर 8 हमिरपूर, एज 32 साल और इनकी एक दुकान है हमिरपूर शाहर में और दूसरे विशाल शर्मा, उर्फ लवली, सन अफ संजे कुमार वाड नमबर 1 हमिरपूर के रहने वाले हैं और एक होटल में काम करते हैं गोवा में information के basis पे हमारी पुलिस टीम ने इन लोगों को apprehend किया और इतनी quantity जो है वो seize की है, हमारे DSP हेड़कॉर्टर भी मौके पे गए थे उसके लावा मैं यह भी बताना चाहूंगा कि हमारे जो अभी तक कारवाई रही है वो NDPS Act में काफी serious रही है, हमने पिछले साल के बनिस्बत इस बार almost double cases register भी की हैं और quantity भी काफी ज़्यादा seize की है, बोरंज में एक FIR के तहत हमने एक Nigerian भी apprehend किया है डेली से, उसके अलावा यह काफी बड़ा catch है जो आज तक हमिरपूर में हुआ है अर्जी सेन ने बताया कि चर्श तसकरों में एक अश्वनी कुमार हमिरपूर बजार में दुकान करता है, जिसके खिलाफ पहले ही बिविन धाराओं में बारा मामले दर्ज हैं, जबकि दूसरा रोपी विशाल शर्मा गोव में एक होटल में नौकरी करता है उन्होंने बताई कि दोनों ही रोपियों से गैंसा से परताल की जा रही है कायकरम में वक तो चला है चोटे से ब्रेक का, अगये मिलते हैं ब्रेक के बाद